नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 24 मई सोमवार दोपहर सवा दो बजे राजस्थान की 12 बड़ी खबरें। राजस्थान में सख्त लॉकडाउन का असर ये रहा कि पिछले 10 दिन में एक्टिव केस आधे रह गए। 14 मई को प्रदेश में दो लाख बारह हजार सात सौ तिरपन एक्टिव केस थे, जो रविवार को एक लाख बारह हजार दो सौ अठारह पर आ गए। यही नहीं, 40% तक ऑक्सीजन बेड खाली हो गए। वहीं रविवार को 6,521 नए केस मिले और 113 मौतें हुई। अब केवल 1000 से ज़्यादा नए केस जयपुर में ही आ रहे हैं। रविवार को जयपुर में चौदह सौ तिरासी और जोधपुर में 501 केस आए। शहरी क्षेत्र में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए सरकार ने पेयजल उपभोक्ताओं को पानी के बिल भरने को लेकर राहत दी है। इस बार पानी के बिल जारी नहीं कर जुलाई माह में अप्रैल, मई व जून माह के उपभोग की राशि का बिल आम उपभोक्ताओं को दिया जाएगा। विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव सुधांश पंत ने आदेश जारी कर बताया कि अप्रैल, मई व जून माह में जल उपभोग के विरुद्ध बकाया राशि तय समय पर जमा नहीं होने की स्थिति में किसी उपभोक्ता का कनेक्शन काटा नहीं जाएगा। कोरोना की कहर में जान गंवाने वाले माता-पिता के अनाथ बच्चों के लिए राजस्थान सरकार नई योजना लाने जा रही है। इस योजना के तहत आश्रितों को 2000 से 2500 रुपए तक प्रति माह की राशि पैकेज के तौर पर दे सकती है। हालांकि वित्तीय संसाधन को देखते हुए राज्य सरकार इस पर 2-4 दिन में फैसला लेगी। अभी तक मध्य प्रदेश सहित कुछ राज्यों में आश्रितों को पेंशन देने का प्रोसेस कर पाया है। सबसे बड़ी घोषणा दिल्ली सरकार की तरफ से है। इसमें क्या-क्या प्रावधान है, इसकी स्टडी राजस्थान सरकार की ओर से कराई जा रही है। गहलोत सरकार ने प्रदेश में फिर से लॉकडाउन बढ़ाने का निर्णय लिया है, लेकिन खुद गहलोत के समर्थक विधायक इस फैसले के विरोध में हैं। निर्दलीय विधायक संयम लोढ़ा ने सोशल मीडिया के जरिए सरकार से अपील की कि लॉकडाउन बढ़ाने के बजाय अब इसे खोलने का रास्ता सोचना चाहिए। उन्होंने लिखा कि इस फैसले से कमजोर और मध्यम वर्ग इतनी कठिनाइयों में पड़ जाएगा कि उसके पास खाने को नहीं रहेगा। कोरोना की दूसरी लहर में म्यूकरमाइकोसिस या ब्लैक फंगस बीमारी के संक्रमण की सटीक जानकारी के लिए बायोप्सी जांच ही गोल्ड स्टैंडर्ड है। इसमें संक्रमित की नाक के अंदर काली पपड़ी, साइनस या आंख की सर्जरी कर निकाले टिश्यू की माइक्रोस्कोप से जांच कर पता लगाया जाता है। जयपुर समेत अजमेर, जोधपुर, उदयपुर, बीकानेर, कोटा जैसे शहरों में नाक के स्वाब से लिया गया सैंपल फॉल्स नेगेटिव रिपोर्ट दे रहा है, जिससे ब्लैक फंगस बीमारी पकड़ में नहीं आती। राजस्थान में कोरोना संक्रमित मरीजों को 10 गुना रेट पर रेमडेसिविर इंजेक्शन और ऑक्सीजन बेचने वाले सौदागरों को पुलिस ने पकड़ा, लेकिन एक भी मामले में पुलिस गिरोह के मास्टरमाइंड तक नहीं पहुंच सकी। हर मामले में पुलिस केवल उन्हीं लोगों को गिरफ्तार कर सकी जो सांसों के सौदागरों के लिए काम कर रहे थे। अभी तक भी पुलिस ये पता नहीं कर पाई कि बरामद रेमडेसिविर इंजेक्शन कहां-कहां से सप्लाई किए गए थे और किसने सप्लाई किए थे।
छत्तीसगढ़ में एक कलेक्टर ने आमजन को थप्पड़ मारे जाने की घटना सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद सरकार ने कलेक्टर को हटा दिया है। लेकिन राजस्थान में 12 जिले में कोरोना वॉरियर को थप्पड़ वाले कलेक्टर राजेंद्र विजय के खिलाफ एक्शन नहीं लिया गया है। उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने सोशल मीडिया पर लिखा कि 12 जिला कलेक्टर राजेंद्र विजय को फ्रंटलाइन कोरोना वॉरियर्स ग्राम विकास अधिकारी के थप्पड़ मारने के बाद भी उसे सरकार के द्वारा राजनीतिक संरक्षण दिया जा रहा है। Association of Indian management schools की ओर से होने वाले एटीएमए की रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया 23 मई को पूरी हो गई। AIMS test for management admission की परीक्षा 30 मई को होगी। ये परीक्षा ह्यूमन प्रॉक्टर्ड होम बेस्ड रहेगी। रजिस्ट्रेशन करवाने वालों का तय समय पर एडमिट कार्ड जारी होगा। एडमिट कार्ड 26 मई को जारी किए जाएंगे। इसके बाद एक मॉक टेस्ट 28 मई को होगा। यूपीएससी जल्द ही अप्रैल में आयोजित हुए एनडीए प्रथम परीक्षा का परिणाम घोषित करेगा। परीक्षा पास करने वाले उम्मीदवारों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। करीब 4 लाख उम्मीदवार हर साल एनडीए का एग्जाम देते हैं। इनमें से 6000 एसएसबी इंटरव्यू के लिए चयनित होते हैं। पुराने ट्रेंड के मुताबिक परीक्षा होने के लगभग एक माह बाद परिणाम आ जाता है। इस बार की परीक्षा का परिणाम अब कभी भी आ सकता है। कहते हैं सेवा करने की मन में हो तो रास्ता अपने आप निकल जाता है। सीकर के मनसुख रणवा मनुस्मृति संस्थान की अभिलाषा ने लोगों की मदद करने का ऐसा ही नया रास्ता निकाला है। वे अपने घर में उगने वाली गिलोय की बेल से रोजाना सुबह डंडियां तोड़कर बाहरी रेलिंग पर रख देती हैं, जो जरूरत हो बगैर किसी से मांगे लेकर चला जाता है। दरअसल अभिलाषा पहले कुछ जगह जाकर गिलोय बांटती थी। गिलोय इम्यूनिटी बढ़ाने की सर्वश्रेष्ठ औषधि है। नागौर जिला प्रशासन की ओर से चलाए जा रहे घर घर सर्वे अभियान के तहत जिले में अभी दूसरा चरण चल रहा है। कार्यालय से मिले आंकड़ों के मुताबिक अब तक चलाए गए अभियान में दोनों चरणों को मिलाकर शहरी क्षेत्र के 7,38,175 लोगों का स्वास्थ्य जांच कर 9,000 से अधिक बुखार, जुकाम एवं खांसी के मरीजों को घर बैठे मेडिकल किट सौंपकर उपचार सुलभ करवाया गया। कोरोना के चलते दम घुटते जयपुर शहर को मौसम ने खुशगवार कर दिया है। लगातार मौसम पलटने से बारिश और लॉकडाउन के चलते इस बार मई में न पारा चढ़ा और न ही शहर में पॉल्यूशन का स्तर। बारिश के चलते हवा साफ हो गई और खुला खुला सा वातावरण ताजगी साथ देने लगा, जबकि अप्रैल के शुरुआती हफ्ते में AQI लेवल 287 तक पहुंच गया था, जबकि बीते 10 दिन से लेवल 99 से ऊपर नहीं गया। हालांकि पिछले मई में पॉल्यूशन का स्तर एक था। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।